हेलो बच्चों, मैं आपकी सपना मैडम। आप लोगों को अधर्म पर धर्म की जीत, असत्य पर सत्य की विजय, बुराई पर अच्छाई की विजय, पाप पर पुण्य की विजय, अत्याचार पर सदाचार की विजय, क्रोध पर दया क्षमा की विजय, अज्ञान पर ज्ञान की विजय, रावण पर श्री राम की विजय के प्रतीक पावन पर्व विजयदशमी की हार्दिक शुभकामनाएं। बच्चों, दशहरा का तात्पर्य सदा सत्य की जीत, गढ़ टूटेगा झूठ का, करे सत्य से प्रीत है। इस पर्व को पूरे देश विदेशों में बुराई पर अच्छाई की जीत के रूप में मनाते हैं। इस पर्व को अश्विनी माह की दसवीं तिथि को मनाया जाता है। अपने देश में और विदेश में इस त्योहार को अधर्म पर धर्म की जीत के रूप में मनाया जाता है। और यह दशहरा दशहरा पर्व क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे कई कहानियाँ हैं, लेकिन दशहरे में रावण के दस सिर इन दस पापों के सूचक माने जाते हैं। काम, क्रोध, लोभ, मोह, हिंसा, आलस्य, झूठ, अहंकार, मद और चोरी, इन सभी पापों से हम किसी ना किसी रूप में मुक्ति चाहते हैं और इस आस में ही हर साल रावण का पुतला बड़े से बड़ा बनाकर जलाते हैं कि हमारी सारी बुराइयां भी इस पुतले के साथ अग्नि में स्वाहा हो जाएं। और दशहरे के दिन विभिन्न स्थानों पर मेले लगते हैं, जिनमें सभी लोग जाकर एक दूसरे से मिलते हैं और वस्तुएं खरीदते हैं, चाट, मिठाइयाँ, बहुत सी चीज़ें खरीदते हैं और एक दूसरे से मिलकर खुशी खुशी ये त्यौहार मनाते हैं। लेकिन इस वर्ष कोरोना महामारी के वजह से मेले का आयोजन नहीं हो रहा है, लेकिन फिर भी सभी लोग खुशी खुशी ये त्यौहार अपने घर पे ही मना रहे हैं। तो बच्चों, आप सब भी घर पर रहकर दशहरे का पर्व मनाएं और खुश रहें। एक बार आप सभी बच्चों को फिर से मैं अधर्म पर धर्म की जीत के त्योहार दशहरा की हार्दिक बधाइयाँ देती हूँ। Thank you बच्चों।